वीवर्स नासा ने अब जूपिटर पर भी लाइफ होने की खोच कर ली थी इसे लिए वो कुछ एस्टरनोर्ट्स को रिसर्च के लिए वहाँ पर भेजते हैं लेकिन जूपिटर पर जाने के बाद उन्हें ऐसे खतरनाक जीव मिलते हैं जिने नासा वाली भी देखकर एकदम स्टॉक हो गए थे कहानी की शुरुवात में हमें नासा के एक रिसर्च के बारे में बताया जाता है दरअसल नासा वालों ने ये पता लगा लिया था कि जूपिटर की एक मून जिसका नम यूरोपा था वहाँ पर जीवन होने के चांसेस हो सकते हैं क्योंकि यूरोपा प् पर लाइफ मौजूद भी है कि नहीं इसे लिए इन सारी चीजों के बारे में बहुत दिनों तक डिसकसेंट चालू रहती है और तब जाकर नासा वाले इस मिशन के लिए रेडी हो गये थे इस पूरे मिशन में छे सबसे काबिल एस्टरोनोट्स को यूरोपा प्लानेट त करते हैं उनके मिशन का क्याप्टन विलियम नाम का ही कैस्टरोनोट होता है वो लोग तो इस मिशन पर आकर बहुत ही जादा खुश होते हैं इसी तरीके से उन्हें अपना मिशन कंटीन्यू करते हुए एक साल बीच जाता है और अब वो सब अर्च से बहुत ही जादा दू से उनके स्पेस्शिप का में सिस्टम काम करना बंद कर देता है हाला कि कैप्टन विलियम और बाके एस्टरोनोट ये फिगर आउट कर लेते हैं कि स्पेस्शिप में गडबड कहां पर हुई है प्रॉबलम को ठीक करने के लिए एंड्रे और जीम्स नाम के दो स्पेस्शिप में लेकर जाता है हाला कि एंड्रे स्पेस्शिप तक तो पहुँच गया था लेकिन कुछ ही देर बाद उन्हें ये पता चलता है कि जेम्स के हातों पर हाइड्रोजन लग गई है और ये हाइड्रोजन बहुत ही ज्यादा पॉईजनस था इसलिए अब अगर जेम्स स्पेस्शिप में आ गया तो वो पूरी पॉईजनस थिंग चारो तरफ फैल जाएगी इसलिए बाकी कुरू मेंबर्स जेम्स को ये बताते हैं कि उसे अपना स्पेस्शिट बाहर निकाल करें अंदर आना पड़ेगा लेकिन ये सारी चीजी इतनी जादा आसान नही होने वाली थी क्योंकि स्पेस्शूट के बिना अंतरिष में एक सेकेंड भी रहना बहुत ही जादा मुस्किल था और अगर ऐसा हुआ तो जेम्स की पूरी बॉड़ी एकदम जम कर खतम हो जाएगी वहीं दूसरी तरफ एंडरी की भी ऑक्सिजन खतम हो रही होती है तो स्पेस्शिप को अपने से दूर जाता हुआ दिख रहा था सभी क्रिव मेंबर्स को इस बात का बहुत ही जादा दुख होता है खास करकी एंडरे को लेकिन कुछ देर बाद वो सब डिसाइड करते हैं कि वो अपना मिशन कम्पलीट करेंगे और अब कई दिनों तक ट्र पूरा वाता वरन बर्फ से ढखा हुआ था चारो तरफ का टेंपरिचर तो काफी लो होता है इसलिए उन में से कोई भी बाहर नहीं जाता अब अपना टार्गेट पोजिशन अच्छे से अनलाइस करने के बाद उन लोगों ने एक बहुत ही एडवांस ड्रिलिंग मशीन ब अनों ने सोचा कि बर्फ थोड़ी सी पिगलने की वज़े से यहां से वाँ हिल रही थी जिसका इफेक्ट उनके स्पेश शिप पर भी पढ़ रहा था और अब सारे क्रूइ मेंबर्स इस मिशन का रिपोर्ट्स तैयार करने लग जाते हैं इसी तरीके से कई घंटे बीच च देता है उस रोशनी के जाने के बाद एंड्रे तुरंत अपने बाकी क्रूइ मेंबर्स के पास आ गया था जो उन्हें लगातार बताता रहता है कि उसने बर्फ के अंदर कुछ लाइट्स को देखा हाला कि एंड्रे सबूत के तोर पर उन सभी को रिकॉर्डिंग्स दिखा रहा था लेकिन उस टाइम पर बाहर काफी जादा रेडियेशन फैली थी जिससे के रिकॉर्डिंग में उन लाइट्स की फूटेजस आई नहीं और अब सभी को लग रहा था कि एंड्रे को भ्रहम हुआ है वो सब एंड्रे की बातों पर ध्यान ना देके अपना-पना काम स सतों को पार करके अंदर के पानी तक पहुच गई है इस बात से सभी लोग थोड़ा सा कुछ हो जाते हैं वो लोग तो ड्रिलिंग मशीन में लगे कैमरे की मदद से सारी चीजे दीख रहे थे वहाँ पर तो एकदम प्योर पानी मौजूद था वो सब पानी का सेंपल्स भी कले करने लग जाते हैं पर तभी उस जगह पर कुछ अजीब थरीकी के लाइट्स आने लगी थी देखने के बाद उन्हें पता चला कि ये लाइट्स उपर से नहीं बलके पानी के गहराई से आ रही हैं इसलिए चेक करने के लिए वो सब अपने ड्रिलिंग मशीन को और भी डिसकस करने के बाद केटी नाम की एक एस्टरनौट तयार हो गई थी बाहर जाकर सेंपल्स कलेक करने के लिए क्योंकि उन्हें कैसे भी करके इस मिशन को सक्सेस्फुल बनाना था और अब केटी अकेले ही सूट पैंड कर बाहर निकल जाती है बागी सारे क्रू मेंबर्स के सामने रिपोर्ट्स आई तब वो सब ये दिखकर एकदम शौक रहे गए थे क्योंकि वहां के फानी के अंदर ऐसे माइक्रो और्गानिजम्स मौजूद होते हैं जो अर्थ पर एक्जेस्टे नहीं करते थे यानि कि ये उरोपा की जमीन पर लाइफ मौजूद है ये उन शिप के अंधर बैठे सारे क्रूव मेंबर्स केटी के हेलमेट की वजे से सारी चीजे देख पा रहे थे वहीं दूसरी तर sujet किसे लगातर नीचे गिरने लगी ती तोड़ी धिर में ही पानी की अंदर पहुच जाती है और अब उसका connection क्रूव मेnhबर्स के साथ टूट चू रहा है, connection lost होने के बाद crew members केटी की last recording देखते हैं, जिसमें उन्हें पता चला कि केटी बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी, और अब recording को अच्छे से analyze करने के बाद, उन्हें केटी के आखों में blue lights दिखाई दी थी, केटी उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा डरी होती है, ले लग रहा था कि ये सारी चीज़े काफी ज़्यादा खतरना खोने वाली थी, इसलिए और रिस्ट ना लेती हुए, उन सभी ने ये decide किया था कि वो लोग वापस से अर्थ पर लोट जाएंगे, क्योंकि अब तक उनकी दो team members मारे जा चुके थे, कैप्टन वीलियम बचे वी crew members के साथ spaceship को launch करने के लिए ready हो जाता है, उन सभी ने जल्द से जल्द अपनी spaceship स्टार्ट करके वहां से उनना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन spaceship में खराबी होने की कारण उसके engines ठीक से काम नहीं करते, जिसकी वज़े से spaceship थोड़ी उपर जाने के बाद, फिर से यूरोपा क जमीन की तरफ गिरने लग जाती है, लेकिन अब अगर ऐसा हुआ तो वो सब मारे जाएंगे, इसलिए Captain William साइड टाइम पर अपने सीड से हट कर spaceship की water shield activate कर देते हैं, और अब उनका spaceship TG से यूरोपा की जमीन पर गिर चुका था, इंड्रे और बाकी सब जब होश में आते है तब उने ये shocking news पता चली कि उनके Captain William मारे जा चुके हैं, दरसल William ने अपनी seatbelts खोल ली थी, जिससे कि वो landing होने पर काफी उच्चाई से नीचे गिर गया था, और अब उन सारे astronauts में से एक और astronauts मारा जाता है, आलाकि water shield की वज़िस से वो सब थोड़ी दिर के लिए बच गय ताकि वो तिनों ये उरोपा प्लैनेट के और्बिट में मौजूद मधर शिप में पहुँच सकें, अब एंड्रे और डैनियल ये decide करते हैं कि वो बाहर से spaceship को repair करेंगे, वही नैंसी spaceship के अंदर रहकर उन दोनों को assist करेगी, सबसे पहले डैनियल जब shuttle को खुल कर बाहर जा आता है, तब ही उसे वही रोशनी दिखाए देने लगी थी, जिसे केटी ने भी देखा था, और अब उस रोशनी में से कुछ tentacles निकलते हैं, जिन्नोंने डैनियल को पानी के अंदर खीच लिया था, एंड्रे और नैंसी ने ये सारी चीजे देख ली थी, और अब वो अब यूद नासा वालों को ये मैसेज प्रोवाइट कर सके कि यूरोपा पर लाइफ मौजूद है, सीप का कम्यूनिकेशन सिस्टम ओन करने के लिए सबसे पहले लाइफ सपोर्ट सिस्टम को बंद करना होगा, यानि कि इसका मतलब था कि एंड्रे और नैंसी को अपनी जा रिकॉर्डिंग ओन करके अर्थ पर भीजना स्टार्ट कर देती है, उसने तो जान बुझकर स्पेस्शिप का डोर ओपन कर दिया था, जिससे कि अब धीरे धीरे पानी अंदर आना स्टार्ट हो जाता है, ये सारी चीजे रिकॉर्ड होकर अर्थ पर ट्रांस्पर होती जा उसी पानी के अंदर नीले कलर की रॉष्णी आती है, जो और कुछ नहीं वही खतरना क्रियेचर था, और अब उस खतरना क्रियेचर ने अपने बड़ी बड़े टेंटिकल्स निकाल कर नैन सी और पूरे स्पेस्शिप को ये अंदर खीश लिया होता है, तब इस सारी चीज जो से हम इंसान अभी तक अंजान हैं, लेकिन फ्यूचर में हमें इतने खतरनाक न्यूज मिलने वाले हैं ना, जिससी कि स्पेस एक्स्पलोरेशन का पूरा सिस्टम ही हिल जाएगा, आपको ये स्टोरी कैसी लेगी, कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत, और अगर आपक कि उस दिए्टे, आपके पूलना भ़ाई का ये थाओ क्आशन में, याज आपको येगी का वाले हिल जाएख में तक उचाहिए हैं, खज़ जखक्स अबसे ही से कि स्टम का ये तकि बिंद напис बताना मत, और हम जाएख की बम reported, बिससमा आपकी